आज हम जानेंगे बिना चकला बेलन और चिमटे के हम ढेरों रोटियाँ गैस पर कैसे बना सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूज़फुल वीडियो। वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आज जो हम रोटी बनाने वाले हैं उसमें ना हम चकले का यूज़ करेंगे, ना ही बेलन का और ना ही चिमटे का। तो हम लेंगे एक बाउल और ना ही हम यहाँ आटे को गूंदने वाले हैं। हमने आटा लिया है गेहूँ का, तो हम गेहूँ के आटे की ही रोटियाँ बनाने वाले हैं। तो एक कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है, स्वाद अनुसार नमक लिया है और इसे हमने मिलाना है। यहाँ मेरा यूज़फुल टिप है दूसरा बीटर को लेके। बहुत से घर में बीटर यूज़ नहीं किया जाता है और हमें अगर कुछ लिक्विड फॉर्म में बनाना हो तो वो कैसे बनाए, तो आप यहाँ पर फोक या कांटे वाली चम्मच का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं एक दूसरे को इसमें फंसा रही हूँ, बिल्कुल आपने इस तरीके से फोक को फंसा लेना है और उसके बाद में एक रबर लेके इन्हें बांध देना है, जिससे कि ये खिसके नहीं और बढ़िया से फिक्स हो जाए। तो अगर आपके घर में भी बीटर ना हो और आप बीटर का यूज़ नहीं करते हैं और इस तरीके का बैटर आपको बनाना हो, तब आप घर पे ही दो फोक की मदद से बीटर तैयार कर सकते हैं और इससे बढ़िया से हमने आटे को मिलाना है। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते हुए हमने एक डोसे का जैसा बैटर होता है, इडली या डोसे का, वैसे बना के रेडी कर लेना है। इस आटे को लगाने के लिए हमने हाथ भी टच नहीं किया है और जो हमारा आटा है ना वो भी लग के रेडी हो गया है। कभी कभार ऐसा होता है हमारे हाथ में थोड़ी सी इंजरी हो जाती है या हाथों से आटा गूंथना जिन्हें पसंद नहीं है वो इस तरीके से एक पतला बैटर बना के रेडी कर सकते हैं और गेहूँ की रोटियाँ बना सकते हैं। आज जो हम रोटी बनाने वाले हैं वो रोटी बनाने का बड़ा ही सिंपल सा तरीका है, तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमने कुछ इस तरीके का करछी चाहिए जिसका निचले वाला हिस्सा या पेंदा जो होता है वो गोल हो। ध्यान रहे गेहूं के आटे में किसी तरीके का लम्स नहीं होना चाहिए। इसे पाँच मिनट के लिए आप रेस्ट करने के लिए छोड़िएगा। आप देखेंगे बहुत अच्छा सा बैटर स्मूथ सा बन के रेडी हो जाता है। चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ। यहाँ पर हमने तवे को प्री हीट करना है। मैंने जो तवा लिया है वो है लोहे का, तो हम यहाँ इसको पहले नॉन स्टिक बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए मैं पहले वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, एक बार और आपके साथ इसे शेयर करूँगी। तो हमने लेना है थोड़ा सा ऑयल और यहाँ मैंने लिया है प्याज को। प्याज से हमने अच्छे से इसको ग्रीस करना है। आप अगर प्याज नहीं खाते हैं तो यहाँ पर आलू का यूज़ कर सकते हैं और बढ़िया से अच्छे से ग्रीस कर लेना है। यहाँ हम तवे को सिर्फ नॉन स्टिक बना रहे हैं। जो भी हम रोटी पराठा बनाने वाले हैं उस पर हम किसी तरह का तेल या घी यूज़ नहीं करने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर कॉटन के कपड़े से अच्छे से इसको क्लीन कर लेंगे। बस इसे नॉन स्टिक तवा बना के हमने रेडी करना है। जो बेटर हमने बना के रेडी किया है, उस बेटर से यहाँ पर हमने क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज में इसे सर्कुलेट करना है। ध्यान रखना है, यहाँ पर हमने बेटर सिर्फ़ एक करछी ही लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं ले लेना है, नहीं तो ज़्यादा मोटे होने पर ये रोटियाँ फूलेगी नहीं। आपके घर में भी हो छोटे बच्चे या घर में जो बड़े मेंबर जैसे कि जो बुढ़े होते हैं, उनके दांतों में चबाने में दिक्कत होती है, पर उनकी हमेशा ये चाहत होती है कि वो गेहूँ की रोटी ही खाएँ, क्योंकि बिना गेहूँ की रोटी के उन्हें ऐसा लगता है कि हमने रोटी नहीं खाई है। और जो हमारे बच्चे एक साल से ऊपर के हैं, उनको भी रोटी चबाने में थोड़ा सा दिक्कत आता है, तब ये वाली रोटी आप उन्हें बना के खिला सकते हैं। तो यहाँ मैंने रोटी को क्लॉकवाइज में अच्छे से घुमाते हुए गोल शेप बना लिया है। पहली रोटी है, इसलिए मैं थोड़ा छोटा बना रही हूँ। अगर आपको इस तरह की रोटी बनाने की आदत है या दूसरा बनाने की आदत है तो आप थोड़ा साइज़ बढ़ा कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसे इसी तरीके से निकाल सकें, इसलिए मैं पलटे का यूज़ कर रही हूँ और हल्के हाथों से ही निकालते देखिए कि निकल गया है। एक तरफ़ से थोड़ा सा पक चुका है, दूसरी तरफ़ से हम इसे पकाएँगे। अभी आसानी से निकल रहा है, इसलिए अब हम पलटे का यूज़ नहीं करेंगे। हाथों का यूज़ करते हुए हम इसे तवे के ऊपर ही पकाएँगे। मैंने यहाँ पर पराठा में कर लिया है। आप कॉटन का कपड़ा यूज़ करते हैं तो वो भी ले सकते हैं। और बस इसे हल्का हल्का सा अपने प्रेस करते जाना है। ऐसा नहीं है कि ये रोटी फूलेगी नहीं, बढ़िया से रोटी फूलेगी बिना गैस पे, मतलब गैस की आँच में इसे पकाए हुए। बहुत से घर में जो लेडीज़ से प्रेग्नेंट होती है या आफ्टर डिलीवरी या बिफोर डिलीवरी, उनकी भी रोटी खाने की आदत की वजह से उनको भी डाइजेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी होती है। टाँके होते हैं या सिजेरियन डिलीवरी होती है या नॉर्मल डिलीवरी होती है, तो वहाँ पे भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करती है लेडीज़ से रोटी खाने के चक्कर में कि उन्हें ठीक से डाइजेशन नहीं होता है, टाँकों पे प्रॉब्लम होती है, तब आप ये वाली रोटी उन्हें बना के दे सकते हैं। उनको खाने में बहुत ही आराम आएगा, नाजुक है, मुलायम है, बहुत ही जैसे रुमाली रोटी रहती है ना, वैसे रोटी घर पे बन के रेडी हो जाएगी। और आप देख सकते हैं रोटी बढ़िया से फूली फूली बन के रेडी हुई है। तो एक कटोरी आटे में यहाँ लगभग चार रोटी हमारी बैटर की मदद से बन के तैयार हुई है। तो आप भी अगर रोटी बनाने का नया तरीका सीखना चाहते हैं तो इसे एक बार ट्राई आउट ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही यूज़फुल टिप है ये, घर में ज़रूर आपको काम आएगी। इस तरीके से आप रोटी बना के खा के देखिए, अपने फैमिली मेम्बर्स को खिला के देखिए, जब वो हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम फेस करते हों तो देखिए उन्हें रोटी का एक तो पूरा गुण भी मिलने वाला है और उनकी डाइजेशन में भी आसानी होगी। तो ये सिंपल से छोटे छोटे स्टेप को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी एक एक रोटी फूलने वाली है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर रोटी फुला के दिखाई है। तो ये वाला यूज़फुल टिप आपको कैसा लगा है ना, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा और वीडियो यूज़फुल है तो शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा।
कमाल का टिप्स है, सभी लेडीज़ों को ये पता होना चाहिए, हर इंसान को ये यूज़फुल टिप पता होनी चाहिए कि वो बिना आटा गूंदे, बिना चकला बेलन और पलटे के या चिमटे के भी रोटी घर पे बना सकते हैं। अगला यूज़फुल टिप है मेरा करेले को लेके। तो करेला का एक ऐसा सब्जी है, कैसे भी बनाए ये जो कड़वाहट होती है ना, ये कम नहीं होती है। तो मैं एक नया तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिससे इसकी कड़वाहट एक चौथाई हिस्सा कम हो जाएगी, यानी कि बहुत ही कम हो जाने वाली है। इसके लिए हमने करना है पानी को बॉईल और यहाँ मिलाना है हमने नमक। नमक थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी मिलाना है और एक चौथाई चम्मच इतना हल्दी। एक उकाल इसका आने दीजिएगा, उसके बाद में हमने गैस को बंद कर देना है। यहाँ हमने करेले को नहीं पकाना है, बस जो पानी है ना वो बढ़िया से हमारा बॉईल हुआ होना चाहिए। और यहाँ पर करेला डालने के बाद लगभग इसे एक घंटे के लिए आप छोड़ दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा तीन घंटे के लिए आप इसे छोड़ सकते हैं। और अच्छे से इसका पानी निचोड़कर अब इसका आप सब्जी बनाइए। यकीन मानिए छोटे से छोटा बच्चा भी करेला खुशी खुशी खाएगा, क्योंकि इसका जो कड़वाहट है ना वो लगभग लगभग ख़त्म हो चुकी है। अगला यूज़फुल टिप है मेरा धनिया पाउडर या कुछ भी इस तरीके का पैकेट में जब हम मसाला लाते हैं या कुछ भी चीज़ें जो इस तरीके पैकेट में आती है तो हम क्या करते हैं, साइड कॉर्नर से कट करते हैं और इसे निकालते हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता है ज़्यादा आ जाता है निकल के कटोरी या बाउल में, तो हम वापस ना इसी पॉलीथीन में डालने की कोशिश करते हैं। और अक्सर क्या होता है कि ये काउंटर फ्लोर पे या जिस प्लेट में हम निकाल रहे हैं उसमें ना आसपास फैल जाता है। आपके साथ भी ऐसा होता ही होगा, जैसे कि मैंने इसे डालने की कोशिश करी और ये है ना प्लेट में फैल गया है। अगर आप भी इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं तो ये टिप आपके बहुत ही काम आने वाली है। छोटा सा टिप है पर बहुत ही कमाल का टिप है। तो हमारे घर में ना न्यूज़पेपर या कॉपी का पेपर या टिश्यू पेपर होता ही है और इस पेपर का हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर एक ना कोन बना के रेडी करने वाली हूँ। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ बिल्कुल आपने इस तरीके से कोन बनाना है। और ध्यान रखिएगा इस कोन को बनाने के बाद में इसके निचले वाले हिस्से को हमने थोड़ा सा काट लेना है। हाथों की मदद से आराम से टूट रहा है, आप सीज़र का भी हेल्प ले सकते हैं। और इसे जहाँ पे आपने सीज़र से पॉलीथीन को काटा है बिल्कुल वहाँ पे लगा देना है। आप इसका साइज़ छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। और इसके बाद में मैंने जैसे यहाँ के आपको धनिया पाउडर का पैकेट दिखाया है तो मैं इसमें वापस डाल रही हूँ। और आप देख सकते हैं प्लेट पे एक बूंद या एक कतरा भी नहीं फैला है और जितना मसाला है ना वो वापस पॉलीथीन में जा भी चुका है। तो ये वाली प्रॉब्लम अगर आप फेस करते हैं तो इस छोटी सी टिप को आप फॉलो कीजिए और मसाले या कुछ भी जो आप इस तरह के पैकेट में लाते हैं उसे ईजी तरीके से वापस डाल सकते हैं। अगला यूज़फुल टिप है मेरा पर्स को लेके। तो पर्स में से बहुत सारी बैड स्मेल आती है कभी-कभी, इसके लिए हम पाउडर का यूज़ करते हैं। पर क्या होता है ना, पाउडर वाइट होने की वजह से पूरा पर्स ख़राब हो जाता है। तो आप पाउडर का ना यूज़ करते हुए यहाँ पर आप परफ्यूम का यूज़ करा करें। परफ्यूम एक ऐसी चीज़ होती है जो ट्रांसपेरेंट होती है, दिखती नहीं है। पर पाउडर जो होता है ना वाइट वाइट होता है, इसकी वजह से स्मेल दोनों में एक जैसी रहती है।
पर इसके दिखने की वजह से ये अच्छा नहीं लगता है। तो जेब के इनसाइड आप परफ्यूम डालिए और अपने पर्स को खुशबूदार बना के रख सकते हैं। छोटा सा ट्रिक है पर बहुत काम आता है। इस अगला यूज़फुल टिप है मेरा नेल कटर को लेके। तो नेल कटर एक ऐसी चीज़ है जो और घर में यूज़ होती है। यहाँ पर आप सेफ्टी पिन का यूज़ कर सकते हैं इसे हैंग करने के लिए। अक्सर जो इसके अंदर पतला चेन आता है ना, वो टूट जाया करता है और इसकी वजह से ये हैंग करने में नहीं आता है और हमें टाइम पे नहीं मिलता है। तो आप यहाँ पे सेफ्टी पिन का यूज़ कर सकते हैं और आप इसे आप कहीं भी हैंग करिए, ये आपको इसी तरीके से मिल जाएगा। छोटा सा ट्रिक है पर बहुत काम आता है नेल कटर के लिए। अगला यूज़फुल टिप है मेरा दवाइयों की खाली बोतल को लेके। जब दवाइयों की बोतल खाली हो जाती है तो अक्सर हम इसे कचरा समझकर फेंक देते हैं। तो यहाँ पर जो मैं बोतल यूज़ करने वाली हूँ वो कांच की है और जो इसका ढक्कन है ये एल्यूमिनियम का है, प्लास्टिक का हमने यूज़ नहीं करना है। और यहाँ पर लेना है हमने तेल। मेरे पास ये एक एक्सपायर तेल है, मैं इसका यूज़ करके बता रही हूँ। आप फूड ऑयल भी ले सकते हैं। और यहाँ पर हमने एक सेफ्टी पिन का यूज़ करना है और इसमें होल करना है। यहाँ आपको कील जैसी भारी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी, एक सेफ्टी पिन की मदद से भी इजी तरीके से इसमें छेद हो जाता है। अगर ये आसानी से नहीं होता है तो इसके अंदर आप देखेंगे ढक्कन में ना अंदर की तरफ एक पेपर लगा होता है, उस पेपर को आपने निकाल देना है। ये पेपर बहुत ईजी तरीके से इस तरीके से सेफ्टी पिन से निकल जाएगा। सिंपली है, निकालना आसान है। और आप बढ़िया से एक हॉल कर लीजिएगा। ये हॉल हमने क्यों किया है आप वीडियो में देखिएगा। और हमने तेल इन बोतल में क्यों डाला है, हम यहाँ पर बनाने वाले हैं चिमनी। तो यहाँ लिया है मैंने कॉटन। आपके पास अगर कॉटन ना हो तो आप यहाँ पे नाड़े की आटी या कोई कपड़ा भी ले सकते हैं और इसमें से इस तरीके से बाहर निकाल देना है। और इसकी जो बचा हुआ धागा है, ये बचा हुआ जो कॉटन है, ये हमने तेल के अंदर इस तरीके से डीप कर देना है। यहाँ पर हम चिमनी बना के रेडी किए हैं एक वेस्ट बोतल से। गर्मियों का सीज़न है तो अक्सर लाइट जाती रहती है और बहुत से टाइम पे हमें कैंडल नहीं मिलती है, तब आप ये काम चलाओ कैंडल घर में बना के रेडी कर सकते हैं। बहुत ही काम आने वाली टिप है। छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम कचरा समझ के फेंक देते हैं और अक्सर ना यही चीज़ें हमें बहुत काम आ जाती हैं। तो इस तरीके से आप घर में कैंडल बना के रेडी कर सकते हैं छोटे से ट्रिक से, बिना दिए के वेस्ट बॉटल से। तो इन छोटी छोटी टिप्स को आप अपनी लाइफ में लेकर आइए, काम आती हैं, लाइफ को आसान बनाती है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल पे बहुत सारी यूज़फुल वीडियो है, उन्हें चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।